बारे में क्यों इतना कमसुलिंगं है क्यों इतना इंपॉर्टेंट है क्यों इस कांसिलिंग को करना भी और साती सात इसमें जो मिलने वाले कॉलेजीच है उनमें एक अच्छी सीट एक सोइन आट है पूछो हाकृत अठाइब पूछे ह्याना में हुआ और जो सा कामसिलिंग के अगर हम बात वर्क करें तो यह क्यों इतना इंपोर्टेंट हो जाता है आपको सीधी सी बात समझना है कि एक जे इमेंस हमने दिया है क्यों दिया है भाई यह एक एक एक्जामिzeug क्योंक फॉस्नल कॉर्स के लिए इंजीनियरंग में एडमिसल लेने के लिए जैाइंट इंक्ञांपी इसको हम जब देते हैं तो क्यों देते हैं कि एक अच्छे जीनियरंग कॉलेजेज में अच्छी सीट बिल जाए और अच्छ Engineering College, सारे के सारे अच्छे Engineering College लगबग लगबग जोसा Counseling की तरोगी मिलते हैं, वो भले IITs हो, NITs हो, Triple IITs हो, या GFTIs हो, GFTIs तो इतने अच्छे नहीं हैं, बच्छे इन तीन colleges के लिए बच्चे कहीं न कहीं effort दे रहे होते हैं, और इसी के लिए J-Mains की तेयारी कर दे, अब भाई सब J-Mains आपने दे दिया, इसमें जितने भी लोग देते हैं, लगबग लगबग 20% वाले लोगों को एक J-E Advance के लिए qualify होते हैं, उन J-E Advance वाल में जो भी qualify कर लेता है, उसको IIT में admission मिलने का एक option so हो रहा होता है या वो eligible हो जाते हैं, जो J-E Advance नहीं देता है, वो सिर्फ N-I-T, T-I-T ही ले सकते हैं, तो ये सारी counselling होगी जोसा की, अब ऐसा नहीं है कि भाई जिन्होंने J-E Mains दिया है, जिन्होंने advance दिया है, उनको अलग-अलग जोसा की counselling करना है नहीं, counselling simple है, एक online ही सारी पिरकरिया है, उसी में किसी को 400 options हो रहे होंगे, किसी को 700, जिन्होंने IIT भी option उनके खुल गए, उनको ज्यादा colleges के options हो रहे होंगे, जिनके पास IIT नहीं है, जिन्होंने advance नहीं दिया, उनको कम options हो रहे हैं, तो जोसा क्या है एक चीज़तों समझ में आ गई है, joint entrance examination आपने दिया उसकी rank के basis पे आपको colleges एलोट होंगे लेकिन भाई साथ, यह एक यहाँ पर बबलू करके बंदा गया राम में बेठा हुआ है या फिर एक यहाँ पर सिवम नाम का लड़का इंदोर में बेठा हुआ है तीसरा यहाँ पर रमेश नाम का लड़का पटना में बेठा हुआ है तो इसको भाई सब कैसे पता चलेगा कि उस पटना वाले को इस लल्लू को क्या चीए तो इन्होंने कहा कि देखो हमें एक online portal बनाते है यहाँ पर आप अपना registration करना registration मातारलव आप अपने बारे में बताना क्या आपका नाम यह माताजी के नाम यह पताजी के नाम यह आप यहाँ पर रहते हो यह करते हो यह तो रजिस्टेशन में आपको सारी चीज़े डालना है जो सा counseling में पोर्टल पे आप जाना, यहाँ पर आप रजिस्टेशन करना, अपने बारे में बताना, उसकी हमें एक नॉमिनल सी फीज लेंगे, आप वो सब्मिट करना, फिर आपकी जो डॉकुमेंट आपने दियें, वो डॉकुमेंट बगरा में बताना, यहाँ पर इसके बाद आप कॉल चॉइस फिलिंग, और चॉइस फिलिंग करने के बाद, जो भी आपने चॉइस फिलिंग की, जो भी आपने कॉलेजिस भरे, अगर आपकी रेंग पे मिल रहे होते हैं, तो आपकी चॉइस के सबसे आपको कॉलेज एलोट हो जाता है, रेंग के बेसे पे, और उसको हम allotment और जब allotment मिल जाता है तो वह लेके हमें उस college में जिस college का नाम उसमें आया है वहाँ पर जाना पड़ता है report support करना पड़ता है admission करना पड़ता है admission हो जाता है ये चार process है right तो जो सा counseling में एक schedule जारी हुआ है अगर हम लोगों ने ये देखा है नहीं देखा है जैसे कि 10 जून से इन्हों ने दे रखा है कि मंडे को 10 जून से आप registration कर सकते हैं क्या कर सकते हैं उससे ना पहले कर सकते हैं और ना ही एक जो particular date निकल जाने के बात कर सकते हैं तो किलियल यह नो ने दे रखा है कि भाई सब 10 जून से आप कर लीजिए राइट कब तक कर सकते हैं यह भी यह नो ने दे रखा है कि भाई सब 10 जून से 14 जून के बीच में आप अपना registration करिए 10, 11, 12, 13, 14, 5 दिन दे दी आपको registration करिए और इसी दोरान आपको choice filling करना है मतलब अपने colleges में कौन सा college पहले चाहिए कौन सा बात में चाहिए अगर माली जी मेनिट भोपाल चाहिए NIT भोपाल के पहले number पर हमने computer sign डाली हो सकता है दूसरे पर EC डाल दी तीसे पर mechanical डाल दी चोते पर civil डाल दी तो एक ही college के चार भी डाल सकते है या अलग-अलग colleges के चार भी डाल सकते है तो इसको हम बोलते है choice filling एक तारिक से लेके 14 तारिक की बीच में आपको क्या करना है registration और choice filling करना है 15 तारिक को जो आपने choice filling की है उसके आधार पर वो एक हलका सा आपको idea देदेगा देखो आपकी ring के साब से आपको ये मिल रहा है क्या मिल रहा है ये मिल रहा है वहाँ पर एक indicate कर देगा जो भी आपने भड़े और अगर नहीं मिल रहे तो आपको बता देगा यह कुछ नहीं मिल रहा है फिर एक particular date के बाद 18 तारिक को 5 बजे अगर आपने नहीं भी किया तो automatic lock हो जाएगा जिसा आपने भरा है और उसी choice filling के basis पर अगले 5 round तक होते रहेंगे देखो पहले 7 होते थे पर 6 हुए अब इस साल 5 ही हो रहे है 5 round तक result आता रहेगा अब choice filling आप दोबारा नहीं कर पाओगे इसलिए choice filling is very important role और इसलिए हमने counselling की process के लिए बच्चों की help के लिए यहाँ पर एक कही न कहीं 3-4 दिन का session करेंगे जिसमें choice filling भरके आपको भेज देंगे आपकी profile के according कि जो भी आपकी profile होगी किसी के अलग rank होती ही किसी के अलग category होती ही उस category उस rank के according बच्चे की profile बना को देंगे नीचे description पर होगा आप profile analysis form भी भर सकते हैं और वहाँ पर नीचे predictor में भी free कर दिया है बिल्को प्रेडिक्टर भी free है आप अपनी rank डाल के पता कर सकते हैं कौन सा college कौन सी branch मिल रही है मिल रही है नहीं मिल रही है बिल्को फ्री और उसके according choice filling आप हमसे करवा सकते हैं हमारी help ले सकते हैं टीम से पूछ सकते हैं तो यह सारी चीज़ हमने बताई यहाँ पर आपको एक चीज़ clear हो गया क्या हमें कब से कब तक करना है और इसके बाद result आते जाना है तो result में जो पाचो राउंड होगे उसमें हम दुबारा choice filling नहीं कर पाएंगे choice filling एक ही बार कर रहे हैं लेकिन उस एक बार की choice filling में हमें study करना है नहीं पता है तो एक dedicated counselor लीजे आप counselor से counseling कराएंगे और पता है तो खुश से करिये सारी चीजे तो ये सारा schedule आ चुका है अब आपको जोसा की counseling करना है लेकिन जोसा की counseling के बाद ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ यही counseling कर सकते हो आप अपनी state counseling भी कर सकते हो state counseling माली मत प्रदेश हो MPDT कर लूँगा, UP से हो, UPSEE कर लूँगा उस state की जितने भी government private colleges में उसको भी option में लेके चलता हो और यहाँ पर जोसा की counseling की करता हो आप जो know कर सकते हो आपके पास हक है राइट दिया गया है इसके अलाबा हम अलग-अलग universities level भी examination दिया है तो हम भो भी counseling कर सकते है कुछ universities directly J.E.Main के score को ही accept करते है जैसे BITSET है किसी ने BITSET दे रखा है तो यहाँ पर BITS का exam दो BITSET की counseling करो किसी ने नहीं दे रखा है J.E.Main के basis पे भाई, HVTU ले लो, Harcourt बल्टा, AAAM ले लो बहुत सारे colleges Islam भी चोले ही लेस थे तो एक बच्चा 4-4-5 मां ददद जगा counseling कर सकता है लेकिन, लेकिन किस rank वालों को counseling करना है ये भी एक सवाल है तो देखो सीधी सी बात है कोई भी एक अच्छा NITS और NITS की निचली भी branch अकर हम बात करें पचास हजार की उपर नहीं मिलती बिल्कुल low category वाली branch जो होती जिसको ज़्यादा कोई नहीं पूछता है वो आपको मिल लाती C.A.J.C. branch 10,000 की उपर नहीं मिलती या तो अगग आपको मिलेगी तो North की तरफ या ऐसे colleges में जो बिल्कुल सिंपल राइट सो कई में 20,000 भी जाती है नो डाउट 25,000 भी गई ये computer science बट वो निचली के टिगरी के नाइटी अगर हम टॉप एनाइटी की बात करें टॉप टॉप टॉपल आइटी की बात करें तो एक अच्छी रेंक होना जरूरी है तो यहाँ पर एक लाग से उपर रेंक वाले अगर भरते भी हैं तो कोई sense नहीं है सिंपल सा अगर आपकी एक लाग से उपर रेंक है और आपको भरना भी है तो आप जोसा की counseling मत करिए आप करिए C-save की ये भी C-save क्या है कि जो branches बसती है लगबग लगबग लोग branches ही बसती है और कुछ इका दुका वो branches बन जाती है जिन बच्चों ने एडमी से ले लिए लेकिन किसी कारण बार छोड़ दिया भी जो अब आपको अगर एक लाग से उपर रेंक है तो बिलकुल भी इस तरह आप भी ध्यान मत दीचिए counseling को ऐसी temporary या आपको just experience लेने के लिए करना है तो आप कर दीचिए नहीं तो C-save का wait करिए और अगर आपकी rank है 30,000, किसी की 40,000 25,000, 20,000 45,000 या XYZ 15,000 18,000, 22,000 28,000, तो ऐसे बच्चे थोड़ा सा सतर्क रहें क्योंकि इनको एक ऐसी जगा पर है कि एक अच्छा college अच्छी branch मिल सकती है लेकिन choice filling is important और हमने यहाँ पर AI tool इसलिए बनाया है देखो यहाँ पर आपको करना कुछ नहीं studentkabri.com यहाँ पर जाना है जिस ही आप यहाँ पर जाएंगे studentkabri.com एक तरह के website खुल जाएगी और इसी website पर सारे predictor, choice filling, tool यह करके आपको दे देगा यह बताएगा exactly कि भाई सब आपको कौन-कौन से colleges यहाँ मिल रहे rank predictor हो यह XYZ tool हो वो सारे options आपको यहाँ पर मिल जाएंगे UPSW का, C-Safe का बेब जी का, जेक चंडीगर, आईपी उसीटी, जोसा, डेली यह तमाम, अब मैंने यहाँ पर जाना है मैंने अपनी rank डालनी है राइट तो rank हमारी कितनी है माली जे, XYZ कुछ भी है, 22,000 की rank कि आप उस 22,000 की rank पर मुझे यहाँ पर जानना है कि भाई सब मुझे कौन सा college मिलेगा, category डाल देना है भाई, SC का हूँ, OBC का हूँ EWS का हूँ, और कौन से round में चाहिए, यह भी मुझे डाल देना है अब मुझे यह, यह colleges मिल रहे है मेरी इस rank के हसाब से यह मैं particular देख सकता हूँ तो बड़ा easy है सारी चीज़े आपको detail में इसमें predictor में भी check कर लीजे और कुछ पूछ रहे तो पूछे हक से चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करेंगा और मुझे comment Thank you very much, thanks a lot बने रहे हैं आवार सब देखते रहे हैं